और फिर नेक्स्ट में दिखाया जाता है वो ऑफिसर मिस बे के यहाँ पर कॉल लगा देती है और उसको बताती है कि जेंगा यहाँ पर आया था पैसे क्लेम करने के लिए और मैंने उसको डायरेक्टली तुम्हारे पास भेज दिया है। मिस बे कहती है लास्ट नाइट तुमने मेरा कॉल काट दिया था, लेकिन हम ज़रा देखो पैसों के लिए तुमको मेरे पास से आना पड़ रहा है। वो भी उसकी बिल्डिंग के सामने खड़ा होता है और ऊपर देखते हुए सोच रहा होता है, मैंने कल रात ही तो उसके साथ बात फिनिश करी थी और आज मैं यहाँ पर उसे पैसे मांगने के लिए आ गया। ये वाकई में काफ़ी एम्बेरसिंग है। वो एक लड़के से बोलते हैं, हेलो, मैं टॉप फ्लोर पर कैसे जा सकता हूँ? मैं यहाँ पर किसी से मिलने के लिए आया हूँ। और वो लड़के तो हाव हाव को देखते से उसके प्यार में गिर जाती है। एक्साइटेड होते हुए कहती है कि तुम यहाँ पर अपने डैड से मिलने के लिए आए हो या फिर किसी रिलेटिव से, तुम्हारे रिलेटिव का नाम क्या है? मैं भी शायद वो मेरे सुपरवाइज़र हो सकते हैं, ये रहा एलिवेटर, यहाँ से आओ। और फिर साथ ही वो दोनों अंदर चले आते हैं। हाँ वो कहता है मेरे रिलेटिव कोई सुपरवाइज़र नहीं है और मेरे को नहीं लगता कि तुम उनको जानते भी होगे। वो कहती है एक्चुअली मैं यहाँ इस कंपनी में सभी लोगों को जानती हूँ। और साथ ही उसके करीब आते हुए कहती है लिटिल ब्रदर क्या तुम अभी भी स्कूल जाते हो? तुम कौन से क्लास में हो और कौन से स्कूल में जाते हो? तुम तो बहुत ज़्यादा हैंडसम हो, तो सारी लड़कियाँ तुमको लेकर तो पागल ही रहती होंगी क्यों? और फिर तभी यहाँ पर टॉप फ्लोर आ जाता है। हाँ वो कहता है अब मेरे को जाना होगा, तुमको मेरा पीछा करने की ज़रूरत नहीं है और वैसे तुम्हारा शुक्रिया। पर तभी वो उसका हाथ पकड़ लेती है और कह रही होती है मैं तुमको बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ बिग ब्रदर। हो सकता है कि तुम लव एट फ़र्स्ट साइट के ऊपर भरोसा नहीं करते हो और मैं भी उसके ऊपर नहीं करती थी, लेकिन अब जबकि मैंने यहाँ पर तुमको देख लिया है तो अब मेरे को इसके ऊपर विश्वास हो गया है और अब मुझे ऐसा फील हो रहा है जैसे कि अब मेरे को बिल्कुल भी दूसरे आदमी की तरफ देखने की ज़रूरत नहीं है। क्या तुम मेरे को एक चांस दे सकते हो? तभी लिफ्ट का दरवाज़ा खुल जाता है और ज़ोर से कोई हाथ मारता है, वो एकदम घबरा जाती है क्योंकि मिस बे खड़ी होती है उसके सामने, जो कि गुस्से के साथ उसी की तरफ घूर के देख रही होती है, तो उसके भी पसीने छूटना शुरू हो जाते हैं। वो कांपती हुई आवाज़ में कहती है बेई प्रेसिडेंट। मिस बेई कहती है यहाँ से दफ़ा हो जाओ, अब तुमको यहाँ पर बिल्कुल भी और काम करने की ज़रूरत नहीं है। ये सुनते से वो घुटनों पर आ जाती है और कह रही होती है मिस बेई आखिर मैंने क्या गलत कर दिया है? हाँ वो कहता है उसने कुछ भी गलत नहीं करा है, आखिर तुमने सडनली उसको फायर क्यों कर दिया? मिस बेई कहती है क्या तुम उसको डिफेंड करना चाहते हो? वो रोते हुए कह रही होती है मिस बेई मैंने इसे कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा कड़ी मेहनत करी है और आज तक कभी मिस्टेक नहीं करी, प्लीज़ मेरे को काम से मत निकालो, अब मैं फ्यूचर में इस तरह के कन्वर्जेशन में बिल्कुल भी एंगेज नहीं होंगी। हाँ वो उसको खड़ा करते हुए कहता है उठ जाओ, तुमको इतना दुखी होने की ज़रूरत नहीं है, पॉजिटिव रहो और दूसरी कंपनियों के अंदर काम करने के बारे में सोचो। वो कहते हैं नहीं, अगर कॉर्पोरेट वर्ल्ड को पता चला कि मिस बे ने मेरे को काम से निकाल दिया है तो कोई भी मेरे को हायर नहीं करेगा। ये सुनते से ही हाँ वो कहता है व्हाट, कि तभी मिस बे उसका हाथ पकड़ के उसको खींचते हुए ले जाने लगती है, कह रही होती है मेरे साथ आओ। हाँ वो चलाते हुए कहता है अगर तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है? तभी मिस बे हाथ मारते हुए उसको एक कोने में लेते लेती है और उसके करीब आते हुए कहती है आगे तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे सामने किसी और लड़की के साथ फ्लर्ट करने की। उसके बाद सुनने के बाद हाँ वो उसका हाथ पकड़ते हुए कहता है तो तुम्हारी नज़रों में मेरा उसके साथ अफेयर चल रहा है, मैं तो बस उसको इनकरेज करने की कोशिश कर रहा था और इसके अलावा उसने तो मेरे को रास्ता दिखाया था और बस कुछ बातें ही कही थी और बिना किसी रीज़न के उसको फायर कर देना ये तो समझ में ही नहीं आता है, कोई सेंस नहीं है इस बात का। मिस बे कहती है तो तुम कह रहे हो कि उसने बस तुमको गाइड करा था? और वो सोफे पे बैठते हुए कहता है हालांकि वो थोड़ी इंटर्नशिप हो गई थी लेकिन इसका तुम्हारे साथ बिल्कुल भी कुछ भी लेना देना नहीं है। ये सुनते से ही में नाराज़ हो जाती है और टेबल के ऊपर बैठते हुए कहती है, तुम तो वाकई में जानती हो कि मेरे को किस तरह से गुस्सा दिलाना है। जो हावो रहता है उसकी नज़र उसके पैरों के ऊपर टिक जाती है। वो सोच रहा होता है बेन के पास ना सिर्फ ग्रेट पर्सनैलिटी है बल्कि लाजवाब बॉडी भी है। ऐसा लगता है कि ये उसके रेगुलर एक्सरसाइज का नतीजा है और उसकी नज़र उसके पैरों पर ही टिक जाती है और जो मिस वे रहती है वो भी इस बात को नोटिस कर लेती है। वो अपने पैर फैलाते हुए कहती है, है अगर तुम चाहो तो देखते रह सकते हो, लेकिन इससे पहले तुमको मेरे साथ एक गेम खेलना होगा। मैं इस सिगरेट को फेंकूंगी और अपना लेफ्ट हैंड इस्तेमाल करूंगी और तुम अपना राइट हैंड इस्तेमाल करना। अगर तुमने इसको मेरे से पहले पकड़ लिया तो मैं तुमको खुद कंपनी दूंगी। हाँ वो कहता है परफेक्ट, और अपने और अपने शर्ट ऊपर करते हुए कहता है, मैं इस बात को लेकर श्योर नहीं हूँ कि मैं इसके जितना स्ट्रॉन्ग हूँ कि नहीं, लेकिन मेरे को अपने रिफ्लेक्सेस के ऊपर काफ़ी कॉन्फिडेंस है। और उसके हाथ को देखकर एकदम से वो डिस्ट्रैक्ट हो जाती है, हल्का सा शर्मा जाती है और उसके हाथ से सिगरेट छूट जाती है अचानक से, वो छोड़ी नहीं होती, छूट जाती है। हाँ वो ये देखकर चिल्लाते हुए कहता है डैम इट, तुमने तो काउंटडाउन भी स्टार्ट नहीं करा और इसे छोड़ दिया, चलो जो भी हो मैं हारूंगा नहीं। और वो सिगरेट पकड़ने के लिए आगे बढ़ता है। फिर मिस बेबी सेंस में आती है और फिर वो भी फटाक से सिगरेट पकड़ने के लिए आगे बढ़ती है, लेकिन हाँ वो पहले सिगरेट को पकड़ लेता है और कह रहा होता है मैं जीत गया, लेकिन तभी मिस बेई उसके ऊपर गिर जाती है। हाँ वो ये देखकर थोड़ा हैरान हो जाता है। वो उससे बोलती है वेल तुम जीत गए, मैं हार मानती हूँ। हाँ वो सोच रहा होता है कि उसको मेरा फ़ायदा उठाने के अलावा और कुछ करना नहीं आता, एनीवे मैं इतनी आसानी से सबमिट नहीं करने वाला। और वो भी उसको पैरों से पकड़ना शुरू कर देता है और मिस बे ये नोटिस कर लेती है और उसे दूर हटते हुए कहते हैं you little pervert, तुमने मेरी थाई को टच करा। हाँ वो कहता है तुमने तो मेरा यहाँ पर एडवांटेज उठा रही थी, तो क्या मैं खुद को डिफेंस भी नहीं करूँ? ठीक है ठीक है, I am sorry, लेकिन मैंने यहाँ पर सिगरेट को पकड़ लिया है इसलिए मैं जीत गया हूँ और तुम उसको काम से नहीं निकालोगे। और क्या तुम पहले मेरे ऊपर से उठ सकती हो? मुझे लगता है कि तुम मुझे पसंद करती हो क्योंकि तुमने ये काम एक हफ्ते में दो बार करा है। मिस भी हल्का सा शर्माते हुए कहती है मुझे नहीं पता कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ या नहीं, लेकिन तुम अपोजिट सेक्स के तौर पर तुम मेरे लिए एक बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव पर्सन हो। मैं तुम जैसे आदमी से कभी नहीं मिली, तुम बहुत ज़्यादा सेल्फ सफिशिएंट, ब्रेव, रिस्पॉन्सिबल और कैपेबल हो। हाँ वो कहता है मुझे लगता है कि ये मोर प्रैक्टिकल हो सकता है अगर तुम मेरे को जल्दी से पचास हज़ार दे दो। मिस भी कहती है पहले मेरे को बाथरूम जाना है। हाँ वो सोचता है अच्छा अब जबकि सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है तो तुम्हें बाथरूम जाना है। और फिर तभी उसके पास सिस्टर किन का कॉल आता है, वो कॉल उठाता है। वो कह रही होती है हाँ वो तुम तो एक गुड बॉय की तरह घर पर आराम, आराम करने वाले थे ना, मैंने घर पर कॉल करा था लेकिन किसी ने जवाब नहीं दिया। वो कहता है वो लोग लोगों को होमवर्क में मेरी मदद की ज़रूरत है इसलिए मैं उसके साथ चला गया था, चिंता मत करो मैं बहुत जल्दी वापस आ जाऊंगा। किन किन कहती है तुम बहुत ज़्यादा बीमार हो इसलिए तुमको जल्दी से घर वापस चले जाना चाहिए और आज मेरे को लेट हो जाएगा आने में बिकॉज यहाँ पर वर्क पार्टी है टू नाइट, और रास्ते में एकदम केयरफुल रहना कि तभी यहाँ पर एक लड़की आ जाती है और कह रही होती है तुम अभी तक अंदर क्यों नहीं गई? वो बोलती है अरे वो मैं किसी से कॉल पे बात कर रही हूँ, चलो अब अब जबकि अब लोग साथ में आ चुके हैं तो साथ में चलते हैं। कि तभी उसकी नज़र किन किन के पीछे के टैटू के ऊपर पड़े आते हैं। वो कह रही होती है तुम्हारे बैग के ऊपर तो टैटू है और ये देखने में कुछ बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। सिस्टर किन किन बताती है, ये नाम है एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सन का। हवा कहता है, ऐसा लगता है कि वो एक बहुत ज़्यादा नॉइजी प्लेस पर है और मेरे को ऐसा क्यों लगा कि जैसे अभी किसी ने उससे उसके टैटू के बारे में पूछा और फिर तभी हवा की नज़र सिगरेट के ऊपर पड़ती है, वो सिगरेट को उठा लेता है और साथ ही लाइटर से जला लेता है और हल्का सा टेस्ट भी कर लेता है। शायद वो कह रहा होता है, इसका टेस्ट तो काफ़ी अच्छा है, जैसे कि एक टफ गाय से एक्सपेक्टेड था कि तभी वो सामने की तरफ़ देखता है, यहाँ पर मिस भाई आ चुकी रहती है और उसने कपड़े चेंज कर लिए होते हैं। ये देखकर हाँ वो सोच रहा होता है, मिस बेई ना सिर्फ़ स्ट्रिक्ट है, बल्कि एक बहुत ही खूबसूरत औरत भी है और इसको तो सिस्टर किन किन से चलने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ये भी काफ़ी कमाल है। और फिर तभी यहाँ पर मिस बेई उसके हाथ में सिगरेट देख लेती है और कह रही होती है, बच्चों को स्मोक नहीं करना चाहिए। हाँ वो सोचता है, लो, ये फिर के तो शुरू हो गई कंट्रोल करने का डिज़ायर और वो सिगरेट को तोड़ देता है। कह रहा होता है, मैं तो बस ऐसे ही देख रहा था और तुम तो बस बाथरूम गई थी ना, आके तुमने कपड़े चेंज क्यों कर लिए? कहीं तुम बाथरूम में जाकर कुछ और तो नहीं कर रही थी ना? मिस बे कहती है, मैं भी एक नॉर्मल वुमेन हूँ तो मेरे को फिर किसी अटैम्प्ट मत करना, तुम्हारे टेम्पटेशन से मैं रेजिस्ट नहीं कर सकती। ये सुनते से ही हाँ वो सोचने लगता है, क्या तुम होल्ड बैक नहीं कर सकते? कहीं ऐसा तो नहीं कि ये औरत मास्टरबेट कर कर आ रही है? अरे बाप रे, ये कितनी ज़्यादा परवर्ट है। और फिर साथ ही वो खासते हुए कहता है, इसके बारे में भूल जाओ, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं तो बस यहाँ पर अपने पचास हज़ार लेने के लिए आया हूँ, मेरे को वो दो और प्रॉब्लम्स को अवॉइड करो। मिस बे कहती है, ये बेटर होगा कि तुम पैसों के बारे में भूल जाओ, क्योंकि अभी तुमने यहाँ पर जिस सिगरेट को डैमेज करा था उसकी कीमत सिक्सटीन थाउज़ेंड से भी ज़्यादा थी। हाँ वो चलाते हुए कहता है, आखिर ये क्या बकवास है, एक सिगरेट के कॉस्ट साठ हज़ार कैसे हो सकती है? क्या तुम मेरे को यहाँ पर बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रही हो? वो बोलती है, अगर तुम्हें मेरे ऊपर विश्वास नहीं है तो खुद चेक कर लो। यह सुनते से अब वो भी घबरा जाता है, कह रहा होता है डैमेट गई वो सिगरेट वाकई में इतनी महँगी दे गया। ये सुनते से जो मिस बे है वो हंस पड़ती है। ये देखकर हाँ वो गुस्सा हो जाता है और कह रहा होता है, अच्छा तो क्या तुम मेरे साथ मजाक कर रही थी? वो कह रही होती है, सिगरेट का प्राइस तो रियल था, लेकिन मैं फिर भी तुमको पे करूंगी। और वो उसके सामने एक लिफाफा रखती है और कह रही होती है, पैसे इसके अंदर हैं। हाँ वो उस लिफाफे को चेक करता है और बोल रहा होता है, तुम बहुत ज़्यादा गुस्से वाली हो सकती हो, लेकिन तुम अपनी बात की पक्की लेडी हो, इसके लिए थैंक्स. और मैं मानता हूँ कि मेरा बिहेवियर थोड़ा गलत है, लेकिन तुम भी मेरे ऊपर अत्याचार करती हो और मुझे लगता है कि हमारे पास्ट को मिटाया जा सकता है, लेकिन फ्यूचर में हो सकती है कि अपन एक दूसरे से मिले, लेकिन बहुत ही कम देख पाएंगे। और इस तरह से तुम और भी प्रोडक्टिव भी रहोगी। तो गुड बाय हमेशा के लिए। अब मैं जा रहा हूँ और तुमको गुड बाय कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। और या सबने बाल सुखा लेना, मैं नहीं चाहता कि तुमको मेरी वजह से सर्दी लग जाए। दिखाया जाता है वो नीचे वाले फ्लोर पे आ जाता है और वो मिस बे के स्वभाव के बारे में सोच रहा होता है और खुद ही से सवाल करता है, क्या मुझे मिस बे पसंद है, इसके बारे में सोचना पड़ेगा। और फिर इसके बाद हमें मिस बे का सीन दिखाया जाता है। वो बोलती है, एक कैंसलेशन आखिर ये कैसे हुआ, ऐसा लगता है कि मैंने तुमको थोड़ा कैचअप कर लिया है। और फिर इसके बाद हमें हवा के घर का सीन दिखाया जाता है। जो किन किन रहती है वो घर पर ही होती है और वो अपने साथ अपने फ्रेंड को भी ले आई होती है और वो बोल रही होती है इसमें कोई रहने की बात नहीं कि जैसे तुम काम से छूटते हो तुरंत घर पर आ जाते हो और हमारे साथ हैंग आउट करने के लिए भी नहीं आती कभी। और ज़रूर ये इस क्यूट बच्चे की वजह से ही है, ज़रा मेरे को भी तो बताओ ये कौन है। किनकिन बताती है ये मेरा स्टेप ब्रदर है, लेकिन हम दोनों एक दूसरे को बचपन से ही जानते हैं। वो बोलती है डेट्स ग्रेट, मेरे को तो विश्वास ही नहीं होता कि तुम्हारे पास अपने ब्रदर की इतनी सारी फ़ोटोज़ हैं, चाइल्डहुड से लेकर अडल्टहुड तक, यह ऑलमोस्ट एक डिटेल एल्बम की तरह है। किन किन शर्माते हुए बोलती है ऑफकोर्स ये मेरा हाउ कलेक्शन है और इसमें तो अभी और भी फोटोज़ आना बाकी हैं। कि तभी यहाँ पर दरवाज़ा खुलता है, किन किन देखती है हाउ आ चुका होता है और वो कह रहा होता है अरे सिस्टर किन किन तुमने तो कहा था कि तुम लेट हो जाओगे आने में, तो आखिर जल्दी कैसे आ गई? ओ लगता है कि हमारे घर पर एक मेहमान भी है, हाय क्या तुम सिस्टर किन किन की फ्रेंड हो, आखिर तुम लोग क्या देख रहे हो? सिस्टर किन किन बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और कहती है डैम इट, मैं हाओ को ये बिल्कुल भी नहीं देखने दे सकती। और बस गाइस आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही है, बाकी की स्टोरी आप लोग नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। जब तक के लिए टू बी कंटिन्यूड।